नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, नगर पालिका सेवा परीक्षा जो कि 29 अक्टूबर 2023 को हुआ था, जिसका मैं आंसर की लेकर के आया हूँ। तो हम लोग आज देखेंगे कि आपके कितने आंसर सही हुए, आप इसे मिला सकते हो। हमने आ, पूरी कोशिश की है कि हम लोग सही आंसर तक जा पाएँ और आपको अपना एग्जैक्ट नंबर पता चल पाए, क्योंकि जैसा कि आप प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम का पैटर्न देख रहे होगे तो हमारा रिस्पॉन्स की को नहीं बताया जा रहा है। फिर भी आ, क्वेश्चन का लेवल कह सकते हैं बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं था, बहुत हा, बहुत ईजी भी नहीं कर सकते हैं, इजी टू मॉडरेट कर सकते हैं ना। तो हम लोग चलिए आज आंसर को समझने का प्रयास करते हैं और अंत तक हमारे साथ बने रहना है। और आपको एक चीज़ और ध्यान देना है कि मैं हर दिन कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेकर के आता हूँ आपके टेलीग्राम ग्रुप पे, तो आप उसको उसमें भी पार्टिसिपेट आपको करना। देखिए पार्टिसिपेट आप करोगे तो क्वेश्चन का टाइप समझ में आएगा, क्योंकि मेरा जो पीजीटी का एक्सपीरियंस रहा है तो मैं जितने भी मॉक बना रहा हूँ, जितने भी कैरेक्टर मैं बता रहा हूँ, पोएम में जो थीम से रिलेटेड क्वेश्चन वो एग्जाम पेपर में देखने को मिल रहे हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो आपको कराया जा रहा है वो कहीं ना कहीं बड़ा ही सर्च, बड़े रिसर्च के बाद टीम वर्क के साथ किया जाता है। तो आप इसमें ध्यान दें और इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करें। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप बहुत अच्छा नंबर गेन करना चाहते हैं अपकमिंग सीजीएल के एग्जाम में, क्योंकि पेपर टू इंग्लिश जो अभी जो क्वेश्चन का पैटर्न आया है, एक तरह से कह सकते हैं कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको मिल गया, आपके हाथ लग गया, आपको टाइप पता चल गया। टॉपिक वाइज भी मैं क्वेश्चन को लेकर के आऊँगा, जैसे मैंने कल एक्टिव पैसिव का करवाया था कुछ क्वेश्चन, तो देखिए बड़ी ईजी लेवल के क्वेश्चन थे। अगर जिनको बेसिक रूल पता होगा they can easily change active to passive and direct to indirect. तो चलिए हम लोग देर ना करते हुए आप अपना आंसर मिला सकते हैं। मैं सब क्वेश्चन के आंसर को पढ़ूंगा नहीं क्योंकि बहुत लेंदी वीडियो बन जाएगा। तो मैं 25, 25 क्वेश्चन का पार्ट लेकर के आऊँगा जिसमें मैं बताऊंगा कि क्या क्वेश्चन एक्चुअल में कहना चाह रहा था। तो आप एक इस पैसेज को पढ़ोगे तो पैसेज से देखना आ, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं थे, लेकिन आपको इस पैसेज के पढ़ने के बाद एक आपको आंसर मिल जाएगा, जो कि अगर आप पैसेज को पढ़ोगे ईगल का साइज़ कितने सेंटीमीटर लेंथ है, कितना उनका साइज़ होता है, एक कितने बड़े होते हैं, बहुत सारी चीज़ों को कहाँ पे वो रहते हैं, किन चीज़ों को देखते हैं, है ना, आ, कितना उनका आ, कैसे वो फीडिंग करते हैं यंग एज में, कैसे उनका कलर क्या है, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो अगर इसका आंसर की ओर आप जाओगे तो आपको इसका आंसर मिलेगा नॉर्थ अमेरिका। क्लियर, मैंने हाईलाइट भी कर दिया है। तो यूरोप, अफ्रीका, एशिया का जिक्र यहाँ पे नहीं हुआ। अगर आप नॉर्थ अमेरिका की बात करोगे तो देखना यहाँ पे जिक्र हुआ। कैसे नॉर्थ अमेरिका हुआ, आगे मैं जब लेक्चर वीडियो लेकर के आऊँगा तो इसमें डिस्कस करूँगा। What is the meaning of the word कॉन्स्पिसियस, तो आप इसका देखोगे इसका मतलब होता है क्लियरली विजुअल, है ना। ये सब कहीं भी कुछ नहीं आएंगे, आप एकदम डायरेक्ट जाओगे तो आपको जाना होगा कि जो बहुत स्पष्ट रूप से दिखता है इसका एग्जैक्ट मीनिंग होगा। अगर हम आ जाएंगे, जैसे मैंने फोनेटिक्स और हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर अब मैं स्टार्ट करने वाला हूँ और I hope कि 15 नवंबर तक मैं इसको क्लियर कर दूंगा। हर दिन एक एक टॉपिक आएगा। अब फोनेटिक्स देखिएगा पार्ट लिंग्विस्टिक या लिटरेचर के स्टूडेंट के लिए, लेकिन आपके सिलेबस में दिया हुआ है, थोड़ा तो टफ है आइडेंटिफाई करना, बट कुछ हिस्ट्री इसके हैं, कुछ रूल्स हैं, कुछ आ, ऐसे चीज़ हैं जिनको आप अगर दिमाग में रखते हो तो आप आंसर तक इजीली पहुंच जाओगे। तो यहाँ पे जो दिया गया है तो आप देखोगे साउंड कहाँ से आर्टिकुलेटेड होता है, तो आप करोगे क्लोज अप्रोक्सीमेशंस, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। मतलब फर्स्ट का जाओगे North America, second clearly visual, third का हमारा क्लोज अप्रोक्सीमेशन है। फोर्थ में जाओगे तो पास्ट पार्टिसिपल का बात किया गया कि आपको पास्ट पार्टिसिपल आइडेंटिफाई करना है, तो स्टीलिंग आपका तुरंत हट गया, एलिमिनेट भी करने आपको आना चाहिए। फिर यहाँ भी इससे शुरू है नहीं, तो पास्ट पार्टिसिपल मतलब जिस स्ट्रक्चर में वर्ब थ्री का यूज किया गया हो, तो हम जानते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है और पास्ट पार्टिसिपल होता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल में हम बात करते हैं आईएनजी फॉर्म का और पास्ट पार्टिसिपल में बात करते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म का। तो he has stolen twice in the past two month, तो हमारा थर्ड नंबर सही हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगर हम आते हैं next origin of the English language, subordinate clause because he left, तो आप इसका जाओगे कैजुअल, इसका आंसर होगा, जिसमें मैं डेप्थ नहीं जा रहा हूँ, मैं सब क्वेश्चन पे एनालिसिस वीडियो लाऊंगा और इन कितने क्लॉज से, कितने एक्टिव से, कितने पैसिव, कितने एक्टिव पैसिव से, कितने डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, ग्रामर से कितना पोर्शन आपको मिला, किस चैप्टर से, किस टॉपिक से, एस्से से, नॉवेल से, शॉर्ट स्टोरी से कितने क्वेश्चन रहे, मैं पार्ट बाय पार्ट आपको क्विज भी करवाऊंगा और मैं शेयर भी आपको करूँगा ताकि आपको पता चल जाए टाइप ऑफ क्वेश्चन और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं अपकमिंग एग्जाम के लिए। तो चलिए हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। तो identify this sentence where the infinitive, तो इन्फिनेटिव में मैंने बताया कि जब भी वर्ब से पहले टू लगा हुआ हो, to go, to learn, to go, to learn, to speak, तो आपको समझ जाना है कि वो इन्फिनेटिव है, क्योंकि हम जानते हैं कि आपने फाइनाइट और नॉन फाइनाइट पढ़ा होगा तो नॉन फाइनाइट में तीन आते हैं, एक आता है आपका इन्फिनेटिव जीरंड जिसमें आईएनजी लगाते हैं, और एक हमारा होता है पार्टिसिपल जिसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल, तो आपके सिलेबस में भी है। तो to go first to the airport is the best choice, तो हमारा बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए जिन्होंने भी आंसर दिया है कहीं ना कहीं उनका ग्रामर में मुझे दिख रहा है कि अच्छी पकड़ उनकी है और सही टिक लगाया है, मैं अप्रिसिएट करता हूँ। I hope कि उनका अच्छा नंबर आओ। Who is Gonzalo William Shakespeare play the Tempest, मैंने टेम्पेस्ट आपको पढ़ाया है, इनके तीन लेक्चर आपको मैंने दिए, एमसीक्यू भी करवाया है। तो प्रोस्पेरो ब्रदर ये तो है ही नहीं था, क्लियर। किंग्स ऑफ नेपल्स भी नहीं था, कोर्ट जेस्टर भी नहीं था। तो हम बात करेंगे कि सेवियर एंड मिनिस्टर था। क्यों? क्योंकि जब हमारा प्रोस्पेरो वापस जब वहाँ पर उस आइलैंड में आ रहा था तो इसकी मदद करने वाला कौन था? गोंजेलो ही था। और अभी जब शिप को टेम्पेस्ट किया गया, उसको शिपरैक को एरियल के द्वारा, क्योंकि प्रोस्पेरो बदला भी लेना चाहता था गोंजेलो से, तो गोंजेलो से नहीं, प्रोस्पेरो बदला लेना चाहता था किन से, आ, अपना भाई और जिससे मिल करके उसने उसका राज छीना था, तो इसमें मदद करने वाले कौन थे, ये थे, तो प्रोस्पेरो, सेबियो एंड मिनिस्टर। तो आपका ये आंसर जाएगा। ये तीनों एलिमिनेट करना, ब्रदर है नहीं है, ब्रदर का नाम आपको जानना है, किंग्स ऑफ नेपाल के कौन थे, कोर्ट जेस्टर कौन थे, स्टेफनो और ट्रिंकलो, तो मैंने सब वीडियो में डिस्कस किया, आपको एक बार लेक्चर जरूर सुनना है, क्लियर। देखिए कैरेक्टर से क्वेश्चन यहाँ पूछ भी दिया, तो कैरेक्टर आपको जानना बड़ा ही जरूरी, कैरेक्टर आप जानते हो आपको मिल जाएगा आंसर, सही आंसर तक पहुंच जाओ, क्योंकि आपको डेप्थ नहीं जाएगा। डेप्थ क्वेश्चन पूछा जाता है लिटरेचर वाले को, आप जानते हैं कि यहाँ पे लिटरेचर में सारे स्टूडेंट हैं, मैथ्स वाले भी हैं, साइंस वाले भी हैं, हर तरह के स्टूडेंट हैं, तो आपको बहुत डेप्थ लेवल पे नहीं जाएगा। तो आपको इन तरह, इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। How many stage of children cross before they learn irregular verb according to Joseph Williams in his book Origin of the English Language, तो टू स्टेजेस होता है, क्लियर। थोड़ा इसका Answer Key भी देखेंगे, कहीं कहीं फोर स्टेजेस भी लिखा हुआ रहता है, लेकिन मैं जहाँ तक पढ़ पाया हूँ टू स्टेजेस आता है, तो टू स्टेजेस को सही करना। Rewrite in the passive voice, चलिए अब देखिए बहुत ही आसान पूछा है पैसिव वॉइस में, राकेश किक द बॉल, तो आप देखोगे पहले आपको सेंटेंस को पकड़ना है, राकेश किल किक द बॉल, तो सब्जेक्ट किक किए तो वर्ब टू प्लस ऑब्जेक्ट, तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि राजेश किक द बॉल, तो हम द बॉल को ऑब्जेक्ट बनाएंगे द बॉल, और हम जानते हैं कि सिंपल पास्ट टेंस में जो सेंटेंस रहता है उसको हम कहाँ पे ले जाते हैं, अगर पास्ट में है तो हम जानते हैं कि कंटिन्यू पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का वाज वर्क को लेंगे, तो द बॉल कैसा है, सिंगुलर है, तो हम वाज ले लिए, तो the ball was kicked by Rajesh, कितना आसान है। द बॉल इज वी तो आपको लगाना ही नहीं है, हैज़ बीन लगेगा ही नहीं, हैड बीन लगेगा ही नहीं, तो आपको एलिमिनेट करने भी आना चाहिए और आपको पता है तो ईजिली आप कर दोगे चेंज, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। In the poem a river A K Ramanujan find shocking which of this, तो समझ सकते हैं इसका आंसर जाएगा people's tendency to view a flood damage in a statistical manner for sensitization, तो ए नंबर जाएगा। आपको अगर रिवर पोएम के बारे में जानना है, क्या कुछ बताया गया, तो आप इसके लेक्चर को सुन सकते हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Choose the option which best express the meaning of the idiom phrase, idiom phrase आपको पढ़ना है तो इसका आंसर जो to read between lines, to understand the hidden meaning, आपका ए ऑप्शन सही होगा। ऐसी बो का हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज में which of this German word that the etymology for water in English stress, तो वाटर को वैसर के नाम से जाना जाता है। तो मैं अभी पढ़ाऊंगा history of language, history of English language, तो मैं उसका ओरिजिन कब हुआ, कैसे पहले की इंग्लिश कैसे थे, अब कितना परिवर्तन हुआ, तो सारी चीज़ों को हम जब देखेंगे तो इसको जिक्र करेंगे। लेकिन आपको ना एसी बुक का थोड़े बुक को पढ़ना, क्योंकि बहुत सारे चैप्टर हैं। हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज और फोनेटिक्स दो ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें आपको खुद से भी मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको याद करने होंगे। मैं तो टॉपिक बता ही दूंगा, मैं जो एम सी क्यू करवाऊँगा उसमें आप ज़रूर काम करना, क्लियर ना। चलिए Who is the only character in Walter de Maria the Traveller poem? तो द ट्रैवलर हिमसेल्फ, वहाँ पे ट्रैवलर कौन है, द लिसनर ही तो वही है, तो हमारा डी आंसर इसका करेक्ट होगा। Rewrite the sentence in indirect speech. Indirect speech का बात करें, the teacher said what is the matter, तो मैं यह बताया हूँ कि जब भी डब्ल्यू एच से क्वेश्चन रहे या डब्ल्यू एच या, ए, हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन बने तो आपको इफ वेदर कब लगाना, जब do does is am are was were has have रहे। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे व्हाट से है, तो द टीचर सेड है, तो टीचर के यहाँ पे क्या करा, पूछ रहा है कि व्हाट इज़ द मैटर, तो टीचर आस्क, चलिए आज तक तो यहाँ चल गए। अब इसके बाद आएंगे व्हाट द मैटर इज, तो हम यहाँ पे देखेंगे तो, आ, यहाँ पे जाएंगे हम लोग तो देखते हैं कि व्हाट इज़ द मैटर, तो हम लोग यहाँ पे जैसे जाते हैं the teacher ask what the matter was, the teacher ask what was the matter, the teacher was what the matter had been. तो हम जानते हैं कि जब भी हमारा क्वेश्चन कैसा रहे, इसमें इज एम आर का यूज किया गया, तो हम इसको चेंज करें, सेट भी किया गया रिपोर्टेड क्लॉज में, रिपोर्टेड वर्ब में सेट, तो आप इसके थ्रू मत जाओगे, आप यहाँ पे क्या जाओगे, आ, व्हाट द मैटर इज है तो आपको जाना होगा वाज में। थोड़ा यहाँ पे, आ, <clears throat> हाईलाइट करने में गलती हुई, लेकिन आपको इसके साथ जाना है। कैसे जाना है मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा दे रहा हूँ, आप इसको ध्यान दीजिएगा। जैसे देखिए, आ, द टीचर से, तो टीचर आस्क हो गया व्हाट द मैटर वाज, हम व्हाट का व्हाट लगाते हैं, और जो इंटेरोगेटिव रहेगा जब हम इसको, आ, इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो हमको उसको पॉजिटिव, अ, एजर्टिव सेंटेंस बनाना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, द मैटर और ईज को चेंज करेंगे वाज में, क्योंकि पूछने वाला कैसा है, हमारा रिपोर्टेड क्लॉज कैसा है, रिपोर्टेड वर्ब का यूज क्या किया गया है, पास्ट, सिंपल पास्ट में है, सेड लिखा हुआ, इसलिए हमने वाज किया। क्लियर। चलिए, in the play Doctor Faustus Christopher Marlowe, where does Faustus play his first trick after acquiring new power and being assisted by, एक आपका कैरेक्टर उसके बारे में मैं इसको भी शुरू करने वाला हूँ, एक्ट बाय एक्ट जाऊँगा तो आप जाओगे a pope's coat in a room, तो सी आपका ऑप्शन होगा। क्लियर। यहाँ पे जाओगे 14 का मैंने ए बताया है। Identify the sentence where the gerund function as the subject in the sentence. अब आपको जीरंड का यूज करना, मैंने बताया जहाँ भी जीरंड आएगा आपको समझना है आईएनजी का यूज किया हुआ जाएगा, सब्जेक्ट के रूप में उसका यूज होता है। तो आप यहाँ पे देखोगे dancing he enter the building, he dance his way, सबसे पहले तो बी नंबर मेरा नहीं होगा। Uh, dancing his way into her heart he became her husband, dancing in the park after 6 in the evening is not allowed, तो डी हमारा हो जाएगा क्योंकि डांसिंग यहाँ पे हमारा क्या बन गया, डांसिंग यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट काम कर रहा है। ओरिजिन ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज से फिर है हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज से, तो 17 वाले में क्या है कि थोड़ा इसमें मुझे डाउट है तो हम लोग का आंसर किया आएगा तो इसका इंतजार करेंगे। 17 आप रखोगे क्योंकि मैं ऐसा आंसर नहीं बताना चाह रहा हूँ जिससे आपको लगे कि सागर सर ने गलत आंसर को बता दिया, तो मैं, हम लोग इसका आंसर की का इंतजार करेंगे क्योंकि मैं चारों का देख रहा हूँ, ऑप्शन में थोड़ा सस्पेंस है। तो what the does Frank O'Connor can corner the man of the house short story, the entire gum और emotion that Gus undergoes, तो डी नंबर हमारा होगा। क्लियर, मैं अभी बता रहा हूँ, मैं डिफाइन नहीं करूँगा, डिफाइन करूँगा तो लेक्चर बड़ा हो जाएगा, फिर आपको भी आंसर पकड़ने के कितने आपके करेक्ट आंसर हुए। According to as history of English language which is this not a Germanic language, तो Russian. Identify the post positive adjective among this, तो एगर हमारा होगा, बी ऑप्शन सही होगा। हम अगर 21 नंबर में जाएंगे तो Rabindranath Tagore try to imply that the discussion between the couple at the start of the castaway short story lacking in the focus और चिल्ड्रेन, तो हम कह सकते हैं like a rudderless boat, A number हमारा सही होगा। Rewrite the sentence in active voice, मैंने बताया था कभी-कभी आपका पैसिव में रहेगा उसको एक्टिव में चेंज करना, तो यहाँ पे सेंटेंस को आपको पढ़ना है कि एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो क्या बोला, the prayer room was being clean by me, तो जहाँ भी बीइंग लगाते हैं तो आपको जान जाना होगा कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का, आ, या पास्ट कॉन्टिन्यूअस का ये सेंटेंस है। तो हम करेंगे किसके द्वारा क्लीन किया गया, मी के द्वारा, तो आई हो गया। और यहाँ पे देख रहे हो वाज है तो आई के साथ हम वाज ही लगाएंगे, I was cleaning the prayer room. अब इसको हमको चेंज करना होगा तो the prayer room was being clean by me, change हो गया, तो सी हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। चूज द सिनोनिम्स आपको करना है, तो एब्सोल्यूट का आपका हो जाएगा प्रीमेबल, तो आप इसको देख लोगे। ऐसी हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज से फिर है तो आप इसका देखोगे तो English as adopted natural gender, तो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। Rewrite the sentence direct speech, चलिए डायरेक्ट स्पीच वाले हम लोग देखते हैं। तो डायरेक्ट स्पीच में क्या, Siddhartha told Ayush that Pratyush came every Thursday, तो आपको इसको डायरेक्ट में करना है, इनडायरेक्ट में लिखा हुआ, तो Siddharth told Ayush that Pratyush came every Thursday, तो ये आप देखोगे किसमें चेंज किया गया, सिंपल पास्ट में चेंज किया गया, क्योंकि हम वहाँ पे यूज करते हैं भी टू का। और सिद्धार्थ टोल्ड आयुष, तो टोल्ड जहाँ भी रहे तो हम उसको चेंज कर देंगे सेट टू में, तो हम देखते हैं सेट टू, सेट टू ठीक है। अब यहाँ पे मे आ गया तो इसको आना ही नहीं चाहिए, वुड आ गया इसको आना नहीं चाहिए, शुड आ गया इसको आना नहीं चाहिए, तो प्रत्यूष कम्स एवरी थर्सडे, तो, तो यहाँ पे देखो कम्स है, तो हम जानते हैं कि जब भी हमारा डायरेक्ट में simple present tense present indefinite रहेगा तो उसको हम चेंज कर देते हैं सिंपल पास्ट में। और अगर हमारा रिपोर्टेड वर्ब अगर यहाँ पे सिद्धार्थ सेज टू आयुष रहता तो हम सीधे ध्यान देते कि आपको कोई भी टेंस चेंज नहीं करना था, हम सिर्फ प्रोनाउन को चेंज करते। तो आप इतना बेसिक आपको पता होगा। चलिए, in Jawaharlal Nehru Kamala Nehru, how does Jawaharlal describe Kamala as being when they wed, तो आप देखोगे एज मॉडेस्ट एंड अनएज्यूमिंग, तो आपको थोड़ा इसका डिटेल पढ़ना पड़ेगा, क्लियर ना। M K Gandhi voluntary poverty, what is the one major problem of having ownership of atom, तो इसका हो जाएगा D number option. According to the Bal Subramanian, what does I P A explain to his book a text book of English phonetics in Indian student, international phonetic alphabet के बारे में बात हुआ, तो आप इसको देख लोगे। In the play the Tempest of William Shakespeare, Stephano और कैलिबन, जब कैलिबन, स्टेफिनो और ट्रैंक्विलो जो कि कोर्ट जेस्टर थे उनसे मिलता है, तो किनसे मिलता है, मार्क एंटोनी, फर्डिनांड, एरियल ने, तो ट्रैंक्विलो से मिलता है। उनके साथ ज्वाइन करता है, प्रोपेस-, प्रोस्पेरो को किल करने को लोग प्लान बनाते हैं, और Stephano is the king of the island. और वो लोग जब बात करते हैं, ड्रिंक कर लेते हैं, तो प्लान करते हैं कि स्टेफनो को क्या बना दिया जाएगा, प्रोस्पेरो कर, को मार करके और स्टेपनो किंग बन जाएगा उस आइलैंड का। चलिए तीस थर्ड थर्टी नंबर क्वेश्चन पे जाते हैं। तो देखोगे टेलीफोन कन्वर्सेशन में what chemical name attribution does old Swankie make when describing the colour of the soles on her feet. तो हम जाएँगे पैरोक्साइड के बारे में जिक्र किया गया जब आप इस पोएम को पढ़ोगे, है ना। टेलीफोन कन्वर्सेशन में क्या है हमारा कलर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में जिक्र हुआ, दो फ़ोन कॉल में कैसे साउथ इंडियन साउथ का साउथ अफ्रीका एक आदमी रूम चाहिए लंदन में, कैसे इंग्लिश लेडी उससे बात करती है, जब कलर का बताया जाता है आप कैसे कलर का, ब्लैक कलर का, तो कैसे उसका वे ऑफ स्पीकिंग, कैसे वो शांत हो जाती है, तो सारी चीज़ों के बारे में बताया गया। ये भी जस्ट मैं पोएम को डील करने वाला हूँ, छोटी सी पोएम है, बड़ी इंटरेस्टिंग पोएम है। In Nora Rossi and Tom को लेटर टू टीचर, तो आप इसको देखोगे इसमें इसका आंसर आ जाएगा twenty. In discipline of daily life, तो इसमें आप जाओगे बी नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, है ना। Discipline of daily life essay है आपका, इसका मैंने नोट्स भी आपको शेयर किया, अगर उस नोट्स को आप पढ़ोगे तो मैंने डिटेल वाइज में दिया है और उसी से इस क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पे मिल गया। एंटोनिम का बात करेंगे तो इसका बॉस हो जाएगा, स्टॉच का होता है बॉस, ठीक है। बेस्ट इन बाल सूर्यम बाल सुब्रमण्यम और text book English phonetics of Indian student, तो एग्जाम्पल ऑफ वॉइसलेस बिलाबल पॉलिसी, तो स्पाइस का हो जाएगा answer. On the strength of which this uh, C M George say in the civilization today and the world now truly stand and chance to become a whole, a single place opposed to multitude of insular places. तो the large scale globalization achieved in a trade, तो ए ऑप्शन हमारा 35 का होगा। आगे आएँगे तो हम देखेंगे 36 का 6 हो जाएगा। फोनेटिक्स बुक की बात करें तो 6 का यहाँ पे जिक्र किया कि मैं इन क्वेश्चन को अलग से डील करूँगा। फोनेटिक्स और हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज से जितने भी क्वेश्चन बने मैं इसका अलग से एक लेक्चर वीडियो बनाऊंगा और इसको आपको बताऊंगा। 37 की अगर हम बात करें तो 37 का आपका ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। 38 की बात करें तो इसमें हमारा हो जाएगा क्लॉज लेबल बी आंसर होगा। अगर हम 39 की बात करें तो हमारा इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, country of the blind from which South American country, तो आप इसको देख सकते हैं। <clears throat> अगर हम आगे और बात करें 40 का, तो 40 में हमारा हो जाएगा ए आंसर सही होगा, फोनेटिक्स से क्वेश्चन है। Choose the correct preposition from the given option to complete the sentence, तो आप इसका देखोगे Akshal usually travel to Madurai by train, तो आपका प्रीपोजिशन इसमें डालना था तो बाई चलेगा। मैं कुछ क्वेश्चन को डेप्थ में डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए आप से मैं सॉरी भी बोलता हूँ, मैं आगे इनका करूँगा क्योंकि अभी मैं आपको आंसर बताना चाह रहा हूँ। What is the name of boy in German Green short story the basement room, तो फिलिप लेन था उसका नाम, ये मैंने आपको बताया है। How does the cardinal portrait himself as the, तो आपका इसका ए ऑप्शन हो जाएगा। एंड द लीड काइंडली लाइट, अगर पोएम को आप पढ़ोगे तो इसमें इसका आंसर मिलेगा, individual making his own decisions.
William Wordsworth the Rainbow से क्वेश्चन पूछा है, तो यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, फिर से जन्म लेना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं, पोएट बनना चाहते हैं, ही वांट्स टू डाई, वह मरना चाहते थे। Rewrite the sentence in active voice, तो is a letter being written by Archana, तो आप देखोगे इंटेरोगेटिव क्वेश्चन, तो इंटेरोगेटिव क्वेश्चन को भी हम जान जाएंगे। अर्चना तो अर्चना के लिए पहले अर्चना के साथ भी हम इज ही लगाएंगे क्योंकि इज एम आर का यूज किया गया है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का इंटेरोगेटिव है, तो is Archana writing a letter, तो अगर इसको हम बनाएंगे तो is a letter being written by Archana, direct आपका ये जाएगा। ये सबको डिड तो लगेगा ही नहीं, वाज लगेगा ही नहीं, हैज लगेगा ही नहीं, क्योंकि मेरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस का ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। Power and glory by Graham Greene, तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा mestizo. What quality does Ernest Hemingway emphasize in the novel The Old Man and the Sea as a belonging to the Merlin? तो ऑल ऑफ the option सही था। Its strength, dignity, being true, its identity, सारा चीज़ वो चाहता था, इसलिए आपका डी ऑप्शन सही होगा। The man of the house में शॉर्ट स्टोरी है, इसमें mistake his mother makes light of them probably because she deems them vital of girls to reach as a fruitful adulthood. यहाँ देखना एक बच्चे और एक माँ की कहानी है, जो माँ उसकी बीमार रहती है, बच्चा सिरप लाने जाता है, सिरप को लोग रास्ते में ही पूरा ख़त्म कर लेते हैं। तो, आ, इसमें कैसे एक छोटा सा बच्चा the man of the house का होता है उसके बारे में है, तो इसका आंसर आपका सी होगा। आगे अगर हम आगे बढ़े 49 पे थी, in Mahesh Dattani file and solution play who among this is Smita. मैंने बताया था कैरेक्टर से बड़े ही क्वेश्चन बनते हैं, तो आप कैरेक्टर अगर आपको पता है तो देखना कौन था ये, तो हार्दिका's ग्रैंड डॉटर तो थी ही थी जो कि दक्षा थी, अरुणा's डॉटर, हार्दिका की बहू अरुणा मैंने जो बताया है, रामनिक डॉटर, अरुणा का हस्बैंड का नाम रामनिक था और उसी के बेटी स्मिता थी, तो आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा D. What quality does Ernest Hemingway seek to portray as being typical uh, seafarer such as himself in his The Old Man and the Sea? तो इसका हो जाएगा ऑल the option, है ना। चलिए 51 में अगर हम जाएंगे, क्योंकि the Old Man and the Sea से है, तो आप इसमें अगर देखोगे, आ, तो आपका इसका आंसर डी नज़र आएगा, क्योंकि सारा कुछ था, प्रिजर्वेशन था, इनडोमिटेबल स्पिरिट था, फोर्टिट्यूड था, सारे कुछ का, तो all the, all of the options. उम, इसमें लेटर टू अ टीचर, तो 51 का भी मैं क्वेश्चन में थोड़ा सस्पेंस में हूँ, इसलिए इसको भी मैं हाइड करके रखता हूँ। हम लोग इसका Answer Key का इंतज़ार करेंगे और अगर मुझे आंसर मिल जाता है तो मैं आपको जब एमसी की करवाऊंगा तो इसको मैं डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी आपको दूंगा। तो चलिए 52 की तरफ जाते हैं। आर के नारायणा का पेंटर ऑफ साइंस से पूछा गया है, है ना। तो कौन सा incorrect statement about Raman? He sport to tuft in a keeping with his caste system, he is a calligrapher, he fall in love with the Daisy almost instantly. Daisy job description is to promote birth control awareness, वो तो करती ही थी, उसके साथ इस प्यार में पड़ा ही था। और he is an calligrapher, he sport, ये ए नंबर मुझे लग रहा है कि नहीं था, पेंटर था। तो ये नंबर हम लोग चाहेंगे कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। The following statement divide into four part P Q R S, rearrange them the proper sequence in order to make a meaningful sentence. आपको इसको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है, तो सबसे पहले एस जाएंगे, यू मस्ट हैव, क्यू जाएंगे, you must have the courage of your convictions in every pursuit of yours. तो हमारा बी ऑप्शन करेक्ट होगा। In which stanza the hollow man does T S insinuate through term such as a grown skin and step that hollow man are merely scarecrow. तो हम जाएंगे, इनमें स्टेंजा का बात किया गया है, तो इस स्टेंजा का जिक्र हमारा कहाँ पे हुआ है, बी नंबर वाले में हुआ। Total how many rhyming quatrains in William Shakespeare sonnet, कितने हैं, तो थ्री क्वाट्रेन्स में इसको लिखा गया है। In the play Doctor Faustus Christopher Marlowe से है हमारा, तो the question regarding the man who created the universe, तो हमारा इसका बी ऑप्शन सही होगा। In A C Bogg history of English language से है, तो हमारा इसका ऑप्शन ए सही होगा। Rewrite the sentence in passive voice, मतलब कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट और पैसिव वॉइस है। कम से कम मुझे लगता है कि आठ से दस क्वेश्चन है, और दस question history of English literature से भी हमको लग रहे हैं कि एबव क्वेश्चन है। तो मैं इन पे अब काम करूंगा, काम करना ही है, सारे नो-, नोट्स तो बने हुए हैं, मुझे इसको लेक्चर देना, और मैं होप कर रहा हूँ कि हर दिन मैं एक lecture history of English language पे आपको दूँ, ताकि आप तो काम कर ही रहे होंगे, आप एसी बॉग का बुक पढ़ ही रहे होंगे जो हमने आ, आ, इसका भेजा है आपका ऐप पे जो है उसको आपने रीड आउट किया होगा। तो हम लोग देखेंगे that short story is written by, I have written this short story, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो I have written this short story, this short story have है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इसको क्या करना है। ये थोड़ा यहाँ भी इसको एरर यहाँ पे मुझे दिख रहा है, क्यों मैं इसको थोड़ा मिटाता हूँ। कभी-कभी देखिएगा कुछ टाइपिंग या हाईलाइट में भी गलती होती है, इंसानों से गलती होती है, इसलिए इसके लिए आप मैं सॉरी आपसे कहना चाहता हूँ। अगर आप देखोगे I have written this short story, तो यहाँ पे देखोगे कि हैव लगा हुआ है, तो हम यहाँ पे किसका बात करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट का यूज हुआ है। तो दिस स्टोरी, स्टोरी सिंगल है, द स्टोरी हैज़, और हैज़ के साथ हम पैसिव वॉइस जब बनाएंगे तो बीन लगाते हैं, तो the story has been written by me, तो हमारा ए आंसर टोटली करेक्ट हो जाएगा। तो जिन्होंने भी इस आंसर को दिया है उनका आंसर सही है। तो आप इसको रॉन्ग मानोगे, इसको रॉन्ग मानोगे, हैड लगा हुआ है, वाज नहीं होगा तो हमारा सी नंबर होगा। Choose the correct adverb from the option given to complete the sentence, तो सिम्पैथेटिकली इसका सी ऑप्शन सही होगा। In the novel the old man and the sea by Ernest Hemingway, how long does Santiago struggle with his catch to subdue it, तो थ्री डेज उसको लगा था। In fasting feasting written by Anita Desai, why does Uma have to play Twenty, तो कह सकते because her parents want her to care for their newborn, ये नंबर सही होगा। The extent which the John Keats deal with the death and illness in Ode to Nightingale, तो किसके लिए, तो अपने भाई एल्डर ब्रदर जो इनका डेथ हो गया था और ये भी अब जीना नहीं चाहते थे क्योंकि ट्यूबरकुलोसिस इनको हो गया था, तो एल्डर ब्रदर के लिए कर को हो जाएगा। Kamala Markandey in his story the flood describe the devastation that the flood unleashes on locality. The flood occur due to the severe storm की वजह से हुआ था। ए नहीं होगा, सुनामी नहीं होगा, तो हमारा ये ऑप्शन सही होगा, डी, डी ऑप्शन के साथ हम चलेंगे। 64 की बात करें तो what charming snake charmer by R K Narayan snake in the grass story in the order that the catch the, तो सो द स्नेक फर्स्ट, तो ये हमारा सी ऑप्शन के साथ चलेंगे। In R K Narayan painter of sign what is the calling of Daisy who sweeps Raman off his feet, तो हम कर सकते हैं पैरामेडिक, डी ऑप्शन के साथ हम चलेंगे। What moral to R K Narayan seek to convey in his snake in the grass short story, तो one must analyse the situation to establish the fact. तो देखिए स्नेक इन द ग्रास से भी 3-4 क्वेश्चन बने, तो इस टॉपिक पे आपको थोड़ा देख लेना है। मैंने राइटर के बारे में और स्टोरी के बारे में भी जिक्र किया है। The country of the blind किसके बारे में, मिस्टीरियस पीपल हो इनहेबिटेड वैली सिचुएटेड इन विच कॉन्टिनेंट, तो साउथ अमेरिका के बारे में बात हुआ है, वहाँ पे वो लोग ब्लाइंड पीपल रहते थे। Choose the sentence with the correct subject verb agreement. Subject verb क्योंकि अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हम वर्ब का यूज करते हैं, सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब, प्लूरल है तो हम प्लूरल वर्ब के साथ जाते हैं। तो आइदर द प्रिंसिपल और द स्टूडेंट आर राइट, तो हमारा जाएँगे इसके साथ, आइदर द प्रिंसिपल और द स्टूडेंट आर राइट, तो आइदर द प्रिंसिपल और द स्टूडेंट इज राइट। तो देखिएगा आइदर और नाइदर का यूज किया जाता है, तो हम क्या करते हैं, हम आइदर या तो प्रिंसिपल और द स्टूडेंट्स आर राइट, है ना, तो हम इसके साथ जाएँगे बी ऑप्शन के साथ यहाँ पे हम जाएँगे। क्लियर, मैं इसके बारे में जिक्र भी करूँगा कि जब नज़दीक, आ, सब्जेक्ट रहे सबसे क्लोज में, आइदर नाइदर और एज विथ जब लगे तो मैं इसके बारे में जिक्र करूँगा। चलिए, आ, स्प्लेंडर फॉल्स लॉर्ड टेनिसन का है तो एस, एस्ट्रॉफी ए ऑप्शन सही हो जाएगा। मेन क्लॉज इन द इन में सेंटेंस में मेन क्लॉज को आपको देखना है, आई रीड अ नॉवेल हो जाएगा बी नंबर। 71 में मिसप्लेट जो कि सेंटेंस में कुछ फॉल्ट है तो उसको देखना है, चूज द मिसप्लेट वर्ड, तो हम चलेंगे प्रेस्टिजियस। थोड़ा सा मैं एक मिनट रुकता हूँ, अगर आप देखोगे तो आपका ओ यू एस होता है, तो डी रॉन्ग हमारा है। The location where Rabindranath Tagore the castle short story city is Chandernagore, तो हम इसको देखेंगे, ये हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। The course of in phonetics what sound does the notation denote, तो हम देखेंगे सी ऑप्शन इसका सही होगा। In the fifth and final act William Shakespeare play the Tempest, what revenge does Prospero और to his enemies, no he forgave them all are resume and dukedom. मतलब लास्ट में क्या कर देता है, सबको माफ़ कर देता है। उसका प्लान तो रहता है उनको सबक सिखाना, अब फाइनली, हम्म, अपनी बेटी का शादी वह फर्डिनांड से कर देता है और सबको माफ़ कर देता है। तो हमारा डी ऑप्शन सही होगा। इन द प्ले डॉक्टर फॉस्टस से है हेलन ऑफ ट्राई का आंसर हो जाएगा। क्लियर, डी ऑप्शन सही होगा। अकॉर्डिंग टू, आप फिर से देखोगे फोनेटिक्स से लेकर है तो ओलोफोन्स होता है, तो आपका डी ऑप्शन होगा। Fill in the blanks with the most appropriate word which will suit the context of the sentence. Rajesh can hardly walk but he want to participate in a weight lifting. Take off it what you will. तो हमारा इसमें मेक आंसर होगा। In grammar in the power and of the glory से है तो none of the above option इसका होगा। क्लियर, चलिए choose the correct tense to complete the sentence. Never have I ever begged for money as today. तो हमारा 79 का ए ऑप्शन सही होगा। Rewrite the sentence in indirect he said my brother is writing a letter. तो अब बहुत ही आसान है, my brother is writing, my brother is writing a letter मतलब कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, तो हम इसको पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज कर देंगे। तो ही सेड, तो किसका है, उसी का ब्रदर है, तो हम प्रोनाउन को माई की जगह क्या कर देंगे, he is brother was writing a letter. बड़ा ही आसान था, मतलब कर सकते हैं एक्टिव और पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, या जो भी टेंस है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से। मतलब ग्रामर पोर्शन में आप देखोगे, आपकी अगर ग्रामर में थो-, थोड़ी बहुत समझ है, अगर आपको स्ट्रक्चर पता है, आपको रूल्स कुछ पता है, तो आप इजीली आप आंसर तक पहुंच जाओगे। बहुत ही टफ, अ, क्वेश्चन मुझे नहीं लगता है ग्रामर सेक्शन से मिला था। Choose from the four option the word that best substitute the given phrase obstacle to the progress of something, तो बैरियर होता है इसका। क्लियर, इन फास्टिंग फिस्टिंग से हमारा है तो इसका आंसर हम जाएंगे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। Identify the intransitive verb among this, तो डिसअपेयर इंट्रांजिटिव वर्ब है। अगर which of this an uncountable noun form, noun आप जानते हो अनकाउंटेबल, तो आप देखो चेयर फ्रेंड, तो हम जाएंगे फर्नीचर, यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है, तो which of this in uncountable noun form, तो हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं फर्नीचर इसका सही होगा, ठीक ना। चलिए बाकी सबको हम लोग क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। Complete the sentence by choosing the correct pronoun from the given option. Kumar himself is Ross critic, तो हमको यहाँ पे करेक्ट प्रोनाउन का यूज करना है। Kumar himself he is roast critic. Based on the Joseph book entitled Origin of the English Language, which of in this in example of Earl Italic family in language, तो फिनिश होगा। Based on the T Bala Subramaniam से text book of English phonetics और इंडियन स्टूडेंट, तो इसका ऑप्शन आपका क्या होगा, हमारा बी नंबर होगा। In a Girish Karnad Hayavadana play, who was the mother of the eponymous character, a princess.
तो क्योंकि आ, जो कैरेक्टर है mother of the Unmesh character तो प्रिंसेस थी। अगर हम आगे यहाँ पे आ जाएंगे 89 पे, the realm of pre history the journalist has speech over what does the mean of the term office, तो एन इम्पोर्टेंट टास्क 89 का। 90 में जाएंगे तो है वदाना से है, how many dolls does the now transport Devdatta buy at the Ujjain fair to give his forthcoming child, तो वो दो ट्वाइस को खरीदता है उज्जैन के मेले से। Why does Daisy eventually decide against moving to the house of Elm Street in R K Narayan painter of science, तो the preserve her sense of purpose and autonomy, तो इसका ऑप्शन बी हमारा हो जाएगा। अगर हम जाएंगे P Q R S choose the part of sentence with the error and mark as your answer, तो पी हमारा गलत होगा। आप देख सकते हो the P स्केप्ट विद द, तो आप देख सकते हो कि हमारा पी नंबर जो है हमारा इसमें जो एरर है वो पता चल जाएगा। Rewrite the sentence in direct. Siraj told his friend that they would meet on his Sunday, तो हम कह सकते हैं कि सिराज, तो आप देखो कि इसको इनडायरेक्ट में दे दिया, आपको डायरेक्ट में करना। तो सिराज टोल्ड हिज फ्रेंड, तो सबसे पहले Siraj said to his friend हो गया। अब they would meet, तो विल को हम वुड में चेंज करते हैं और दे को हम क्या बना देंगे, दे बन जाएगा वी, तो we will meet on Sunday. तो चलिए 93 का हमारा सी हो जाएगा। अगर 94 की बात करें तो 94 में हमारा देखोगे why does C M George prosper the civilization of today that machine soon will become man's master, तो man has become too reliant on them, तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। In S C Bog history of the English language what is the origin of the word dude, तो इटालियन होगा। सिक्स नाइन्टी सिक्स में अगर हम जाएंगे तो इसका ऑप्शन थर्ड होगा। 97 में अगर हम जाएंगे तो हमारा डी ऑप्शन करेक्ट होगा। ये भी इंग्लिश फोनेटिक्स यानी यहाँ से है। महेश दत्तानी का finance revolution play begin with the diary account of Daksha and with the stage set initially against the backdrop of the, तो पार्टीशन ऑफ इंडिया, क्योंकि वहाँ पे भारत और पाकिस्तान का जब पार्टीशन हुआ था बहुत सारे राइट्स हो रहे थे, तो उस समय के बारे में जिक्र किया गया है, तो हमारा पार्टीशन ऑफ इंडिया के बारे में जिक्र है। इन विलियम शेक्सपियर सोनेट 29, तो speaker disenchanted with his being an outcast, how does he came to term eventually with his plight, तो बाय थिंकिंग ऑफ his love, वो अपने प्यार के बारे में सोचकर। और लास्ट क्वेश्चन है एम के गांधी से, what does he say the most desirable outcome the less we have to less we want, तो enjoyment of personal service to our fellow. तो मैंने 100 नंबर का भी आंसर को फाइंड आउट किया, ए इसका करेक्ट होगा। तो लगभग मैंने 2 या 3 क्वेश्चन को छोड़कर 97 क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बताया। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, इन आंसर को देखना, मैं इसका पीडीएफ भी आपको शेयर कर दूंगा और आप देखो कि आपने कितना करेक्ट किया। कोई आंसर का क्वेश्चन, हम्म, कुछ आंसर ऐसे भी होंगे कि मैं तो बहुत प्रयास किया हूँ, बहुत फाइंड आउट करने के बाद और S4G टीम के एफर्ट से मैंने कोशिश किया कि सारे आंसर तक हम सही करेक्ट आंसर तक पहुँच जाएं, बट हम लोग Answer Key का भी वेट करेंगे और उससे भी मिलाने का प्रयास करेंगे। अभी आप इससे मिलाओ और देखो कि आपका कितना करेक्ट हुआ है। और आगे अगर हम बात करें तो 149 में झारखंड सामान्य ज्ञान का महाअभ्यास पैक हमारे पास है, जिसमें सेवन Thousand five hundred objective question है, है ना। तो आप इसको भी परचेज कर सकते हो ओनली वन फोर्टी नाइन में, अगर आप मिशन मोड में तैयारी करना चाहते हो। और इंग्लिश का देखोगे कि लगभग कह सकते हो कि टॉपिक में वन हंड्रेड से एबव लेक्चर और नोट्स, मॉक एटीन मॉक अभी तक यहाँ पे आ चुके हैं। कंप्लीट वीडियो लेक्चर भी कर सकते हैं, रिटर्न पीडीएफ नोट्स की जगह मैंने नोट्स दिया है और उसमें मैंने खुद से उस नोट्स को बनाया। टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट है। कुछ बच्चे को लगता है उनकी बातों से कि उनको बहुत ज़्यादा आता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा आता है तो आपको कभी भी कोर्स परचेज करने का कोई ज़रूरत नहीं, आप खुद से सेल्फ स्टडी कीजिए। और आपको जो दिया जा रहा है, क्योंकि हम अभी काम कर रहे हैं, जॉब में भी हैं, तो हमें पता है कि क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब आपको आपके हिसाब से लेक्चर लगेगा कि अगर आपको खुद से एफर्ट लगाना, हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि सेवन फोर्टी नाइन में आपको तरीका बता रहे हैं, आपको इसके बाद थोड़ा एफर्ट लगाना, क्योंकि आप सीजीएल जैसे जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं, टीचर आपको सब कुछ नहीं दे देगा। तो आपको क्या करना है कि हम जो तरीका गाइड करें, मॉक करें, उस तरह का टाइप के क्वेश्चन जो है आपको ढूंढने भी होंगे, स्टडी भी करना। मैंने एक टॉपिक में आधे घंटे का लेक्चर दे दिया, बीस तीस मिनट का लेक्चर दिया, तो आपके पास देखिए मैंने शॉर्ट में वीडियो भी भेजा, उसको भी आपको देखना है। Previous year paper, full length test आपका है, व्हाट्सएप ग्रुप हमारा है, और फिर एक्सपर्ट टीचर के द्वारा पढ़ाया भी जा रहा है। जितने भी एक्सपर्ट टीचर्स हमारे हैं वो साथ में मॉक बनाने में और लेक्चर बनाने में हमारा मदद करें, क्योंकि हर तरह का टॉपिक आपको आपको लगता है कि सब टॉपिक तुरंत तुरंत मिल जाए, तो इतना आसान भी नहीं, लेकिन हम लोग प्रयास करें कि आपको जो मिले फैक्ट मिले। चलिए, तो आप इसको भी परचेज कर सकते हैं और आप इस कोर्स के साथ जा सकते हैं। अगर हम बात करें कि फुल लेंथ टेस्ट का, तो आप इसको टू फोर्टी नाइन में परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको एग्ज़ाम से पहले लमसम जितने भी टेस्ट कहा गया है उतना आपको मिलेगा। और आपको तो हमारा इस टेलीग्राम चैनल के साथ तो ज़रूर जुड़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसके साथ जुड़ोगे तो लगभग मैं अभी तक व्हाट्सएप में और इसमें वन थाउजेंड से अबव एमसीक्यू क्वेश्चन करवा दिया है। अगर आप उसको अगर शिफ्ट कर लोगे तो देखना आपके हर टॉपिक से क्वेश्चंस को मैंने वहाँ पे ग्रामर हो, टॉपिक्स रिलेटेड हो, कैसे क्वेश्चन बनते हैं और वह क्वेश्चन को बनाने में समय लगा। तो आप अगर इस ग्रुप से जुड़ जाते हो तो आपके पास ए वन थाउजेंड से अबव क्वेश्चन का बंच मिल जाएगा, जो कि टेलीग्राम में अवेलेबल है। तो आप इसको भी देख सकते हो। और हर दिन मैं एम सी क्यू करवाता हूँ। अभी मैं नगर पालिका का टॉपिक वाइज करवा रहा हूँ कि टेम्पेस्ट से, द ट्रैवलर से, पोएम शॉर्ट स्टोरी से कितने क्वेश्चन नगर पालिका में आए हैं। तो आपको हमारे साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को बेहतर बनाना चाहिए। Thanks for watching. आप इस वीडियो को देखिए, अपने आंसर को मिलाइए। फिर हम लोग नए लेक्चर के साथ आगे मिलते हैं। Thank you.